अगर अब इस सीरीज़ की मैं तुलना करूँ मिर्ज़ापुर से तो ये गलत होगा क्योंकि इन दोनों सीरीज़ में बहुत ज़्यादा अंतर है। तो नमस्कार प्यारे दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ भोकाल वेब सीरीज़ के बारे में, जिसे डायरेक्ट किया है जतिन सतीश वागले ने। इसमें कास्ट है Mohit Raina, बबीता बाग, Abhimanyu Singh, सनी हिंदुजा और बाकी अन्य कलाकार। इसे एम एक्स प्लेयर पर रिलीज़ किया गया है और इसके अंदर टोटल दस एपिसोड है। अब कहानी की बात करें तो इसमें एक पुलिस ऑफिसर Naveen Sikhera, जिसे प्ले किया Mohit Raina ने, उनको SSP बनाकर मुजफ्फरपुर भेजा जाता है, उनका वहाँ पे ट्रांसफ़र किया जाता है। और मुजफ्फरपुर जैसे बोला गया है इस वेब सीरीज़ में कि क्राइम कैपिटल है वो भारत की, जिसके अंदर दो गैंग का राज चल रहा है। ईस्ट में Shaukeen gang है और मुजफ्फरपुर के वेस्ट में Dedha भाई हैं, उनकी जो है वो वहाँ पे उनका राज चलता है। Naveen Sikhera को स्टार्टिंग में ही बहुत दबंग दिखाया गया है। वो दिखाना भी ज़रूरी है क्योंकि इस जैसे इलाकों में दबंग ही ऑफिसर काम आते हैं। एक रिपोर्टर दिखाई गई है जिसे सिर्फ मज़ा आता है पुलिस की कमियों को ढूंढ कर उनकी खिल्लियाँ उड़ाने में। खैर लास्ट में आते आते ये रिपोर्टर सुधर भी जाती है और पुलिस का थोड़ा बहुत साथ भी देती है ये। तो Naveen Sikhera जब यहाँ मुजफ्फरपुर में आता है तो इतना समझ चुके होते हैं कि यहाँ पर लोगों का पुलिस पर से विश्वास उठ चुका है, लोगों को पुलिस पे विश्वास वापस दिलाना है ताकि लोग पुलिस के पास आएँ, उनसे ये नहीं कि वो गुंडों के पास प्रोटेक्शन के लिए जा रहे हैं, पुलिस वालों को वो कुछ नहीं समझ रहे। तो उनको पता था कि अब कोई ना कोई एक्शन सीधे लेना है, अब ये नहीं कि कोई कार बस रूल फॉलो करने हैं तो वो रूल तोड़कर, पुलिस के ही रूल तोड़कर ताकि समाज को सही कर सके, वो एनकाउंटर करना शुरू करते हैं इन लोगों का। और शौकीन जो गैंग थी जिसमें 16 से लेकर 24 साल के जो ऐसे ऐसे नमूने भरे हुए थे जो अंडे से सही ढंग से भी नहीं निकले थे, जो अपने आप को गुंडा समझ रहे थे, जिनके एक एक पड़ते ही उनकी फट जा रही थी, <laughs> वो बिल्कुल एकदम मज़ेदार सीन लगा मुझे ये देख के भी। वैसे जब ये सीरीज़ स्टार्ट हो रही थी तब इसमें दिखाया गया था कि ये जो सीरीज़ है वो रियल इवेंट के ऊपर आधारित है। अब अगर मैं इसकी मिर्ज़ापुर के साथ अगर तुलना करता हूँ तो मिर्ज़ापुर में जहाँ पर आप देखोगे कि दो गुटों के बीच में दो गुंडे थे या फिर दो गैंग थी, उनके बीच में लड़ाई चल रही थी, फिर एक ही गैंग में से उसके भाई को मार के मार दिया जाता है, फिर उनको मारने की कोशिश की जाती है, तो वो तो एक अलग अप्रोच थी उनकी। और वहीं अगर आप भोकाल को देखोगे तो इसके अंदर एक पुलिस ऑफिसर या पुलिस की जो एक टीम है, जो पुलिस है, वो गैंग को ख़त्म करने के लिए काम कर रही है। दो दोनों में सिमिलरिटी सिर्फ यही है कि दोनों में गाली गलौच है और इसके अलावा इसमें कोई सिमिलरिटी नहीं है, दोनों की अप्रोच अलग है। अब ये कहूँ कि मिर्ज़ापुर भोकाल के दायरे में आती है या फिर भोकाल जो है मिर्ज़ापुर के दायरे में आती है तो ये कहना गलत होगा। दोनों की एक अलग कहानी है, एक अलग अप्रोच है। सिर्फ कहाँ जिस जिसमें गाली का जो दोनों में ही सीरीज़ में गाली का बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया है, या फिर मैं कहूँगा कि भोकाल में उससे भी ज़्यादा का यूज़ किया गया जितना मिर्ज़ापुर में नहीं थी। तो ये नहीं कह सकते कि गाली के आधार पर इन दोनों को एक ही लेवल पे रखें या फिर कहें कि दोनों में यही ये सिमिलैरिटीज़ हैं और दोनों एक जैसी हैं, नहीं, बिल्कुल अलग हैं ये सीरीज़। वैसे भोकाल में बहुत सारी चीज़ों के ऊपर ध्यान रखा गया था जो पर्सनली मुझे बहुत पसंद आई थी। जैसे कि इसमें कहा गया कि पुलिस के बहुत सारे कानून जो अंग्रेज़ों के टाइम में बनाए गए थे, जिन वो इसलिए बनाए गए थे ताकि वीर क्रांतिकारियों को उनको काम करने से रोका जाए, वो आज भी स्वतंत्र भारत में वो लागू हैं। और ऐसे दकियानुसी कानून के कारण लोग परेशान भी हो रहे हैं। और Police force के अंदर इक्विपमेंट या फिर गन की कैसे पुरानी राइफल उनको दी जाती थी, जिसमें एक बार शूट करने के बाद दूसरी बार शूट करने के लिए पाँच सेकंड का टाइम लगता था। इतने में जो सामने जो क्रिमिनल होता है उसको वो पाँच सेकंड में जिसके पास ऑटोमेटिक गन या एडवांस जो गन होती थी, इतने में वो मार के चला जाता है। तो काफ़ी सारी चीज़ें इसमें दिखाई गई हैं जो काफ़ी पसंद आई। मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा seven out of ten star. बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।